नमस्कार मित्रों, आज हम पढ़ेंगे सुधा अरोड़ा कृत जीवनी साहित्य Jyotiba Fule. आप देख रहे हैं अपना channel Cbse Hindi with MathuraDas। आज हम पढ़ रहे हैं कक्षा ग्यारह की ऐच्छिक हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग एक का पाठ पाँच, Sudha अरोड़ा जीवनी साहित्य Jyotiba Fule. देखते हैं लेखिका का परिचय। Sudha अरोड़ा का जन्म लाहौर, पाकिस्तान में सन 1948 ईस्वी में हुआ। आपकी उच्च शिक्षा कोलकाता विश्वविद्यालय से हुई। लेखन के स्तर पर पत्र पत्रिकाओं में भी बराबर इनकी सक्रियता रही रही। Sudha अरोड़ा मूलतः कथाकार हैं। उनके यहाँ स्त्री विमर्श सहज व संयत है। सामाजिक व मानवीय सरोकारों को वे रोचक ढंग से विश्लेषित करती हैं। उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान द्वारा सन 1948 ईस्वी में विशेष पुरस्कार से आपको सम्मानित किया गया। आपकी रचनाएं हैं, कहानी संग्रह हैं, बगे तरासे हुए, युद्ध विराम, काला शुक्रवार, कांसे का गिलास, औरत की कहानी आदि। अब देखते हैं पाठ का परिचय। प्रस्तुत पाठ में Jyotiba Fule और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले के प्रेरक जीवन चरित्र को दर्शाया गया है। शिक्षा का अधिकार सभी जाति सभी वर्ग के लिए समान है। इस अधिकार को दिलाने के लिए फुले दंपति ने जो संघर्ष किया वह इस पाठ के माध्यम से बताने का प्रयास किया गया है। फुले दंपति ने अछूत शोषित महिलाओं, विधवाओं आदि के उद्धार का प्रण लिया था और जीवन पर्यंत उसके लिए संघर्ष भी करते रहे। आपने जीवन भर समाज के निचले वर्ग के अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी। इनका मानना था कि शिक्षा पर केवल उच्च वर्ग का ही अधिकार नहीं, यदि शिक्षा किसी विशेष वर्ग के लिए ही हो तो ऐसी शिक्षा का कोई महत्व नहीं। उन्होंने शिक्षा के महत्व को समझाते हुए सभी के लिए समानता व शोषण से मुक्त शिक्षा दिलाने की बात कही। साथ ही समाज में स्त्री व पुरुष के बीच की ऊंच नीच को भी समाप्त किया। पुरुषों की भांति स्त्रियों को भी शिक्षा प्राप्त करने का बराबर अधिकार है। इस बात के लिए फुले दंपति को समाज का तिरस्कार व विरोध भी सहना पड़ा। यह पाठ हमें उनके इसी संघर्ष, समाज सेवा के मार्ग में आने वाली बाधाओं और उनसे लड़ने की प्रेरणा देता है। अब देखते हैं पाठ का सारांश विस्तार से। लेखिका ने प्रसिद्ध समाज सुधारक Jyotiba Fule और उनकी पत्नी सावित्रीबाई फुले के द्वारा शैक्षिक व सामाजिक क्षेत्र में किए गए किए गए कार्यों का वर्णन किया है। Jyotiba Fule ने पूंजीवादी उच्च वर्ग की मानसिकता पर खुला प्रहार किया। समाज में फैले वर्ग, जाति और वर्ण व्यवस्था आदि के शोषण को मिटाने हेतु संघर्ष किया। उनकी आत्मकथा गुलामगिरी में उनके विचारों का संकलन किया गया है। उनका मत है, जिस परिवार में पिता बौद्ध, माता ईसाई, बेटी मुसलमान और बेटा सत्यधर्मी हो, वह परिवार आदर्श परिवार है। महात्मा Jyotiba Fule ने स्त्री शिक्षा पर बल देते हुए कहा कि स्त्री शिक्षा पुरुषों ने इसलिए बंद कर रखी है ताकि वह पुरुषों के समान स्वतंत्रता न पा सके। Jyotiba Fule ने स्त्री समानता को प्रतिष्ठित करने के लिए एक नई विवाह विधि की रचना की। उन्होंने इस नई विधि से ब्राह्मण का स्थान हटा दिया और पुरुष प्रधान संस्कृति में स्त्री की गुलामगिरी सिद्ध करने वाले सारे मंत्र भी हटा दिए और ऐसे मंत्र रखे गए जो वर वधु वर वधु आसानी से समझ सकें। सन अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में Jyotiba Fule ने महात्मा की उपाधि को लेने से मना कर दिया क्योंकि इसे वह अपने संघर्ष की बाधा मानते थे। उनकी कथनी उनके आचरण और व्यवहार में दिखाई देती है। स्त्री शिक्षा के परम समर्थक ज्योतिबा ने सबसे पहले अपनी पत्नी को शिक्षित किया। उन्हें मराठी और अंग्रेजी भाषा में पारंगत किया। सावित्रीबाई को पढ़ने की रुचि बचपन से ही थी। उनके बचपन में लाट साहब ने उन्हें एक पुस्तक दी। उनके पिता ने वह पुस्तक कूड़ेदान में फेंक दी, लेकिन सावित्रीबाई ने उसे चुपके से छुपाकर रख लिया तथा विवाह के पश्चात शिक्षित होने पर उस पुस्तक को पढ़ा। चौदह जनवरी अठारह सौ अड़तालीस को भारत में पहली कन्या पाठशाला की स्थापना पुणे में हुई। निम्न वर्ग की महिलाओं के लिए पाठशाला खोलने में Jyotiba Fule और सावित्रीबाई को बहुत सी बाधाओं का सामना करना पड़ा। इस कारण ज्योतिबा के धर्मभीरु पिता ने अपने बेटे और बहू को घर से निकाल दिया। सावित्रीबाई को भी तरह तरह का अपमान सहना पड़ा, पर उन्होंने 1840 ईस्वी से 1890 ईस्वी तक कुल 50 वर्षों में एक प्रण होकर अपना मिशन पूरा किया। उन्होंने मिशनरी महिलाओं की तरह किसानों और निम्न जाति की महिलाओं के लिए झुग्गी झोपड़ियों में जाकर भी शिक्षा प्रदान की। वे दलितों और गरीबों के हक में सदैव खड़े रहे। महात्मा Jyotiba Fule और सावित्रीबाई फुले का अपने लक्ष्य के प्रति समर्पण एक मिसाल बन गया। अब देखते हैं पाठ से हमने क्या जाना। पहला, समाज के उत्कर्ष के लिए स्त्री शिक्षा कितनी अधिक जरूरी है। दूसरा, पुराने समय में स्त्री शिक्षा का विरोध क्यों होता था। तीसरा, निम्न जाति के लोगों को शिक्षा प्राप्त करने में क्या-क्या परेशानियां आती थी। चौथा, ज्योतिबा और सावित्रीबाई फुले ने निम्न जाति शोषित व महिलाओं के लिए शिक्षा का प्रबंध किस प्रकार किया। पांचवा, सच्चे समाज की परिकल्पना कैसी होनी चाहिए। छठा, समाज में सभी वर्गों को समानता क्यों नहीं मिलती। सातवां, फुले दंपत्ति को अपने लक्ष्य की प्राप्ति में क्या-क्या कठिनाइयां सहनी पड़ी। तो यह था पाठ Sudha Arora कृत जीवनी साहित्य Jyotiba Fule. आप देख रहे थे अपना channel Cbse Hindi with MathuraDas। हमारा यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। दूसरे वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार।